दोस्तों नमस्कार। जिस तरीके से पूरे देश में Ayodhya की सीट को लेकर के बड़ी चर्चाएं हुई और लल्लू सिंह हार गए, इसका कारण सिर्फ और सिर्फ कौन हो सकता है, इसको सोचने वाली बात है। राम के नाम पर जो भाजपा 400 प्लस का नारा दे रही थी वो राम की सीट को नहीं बचा पाई। सबसे बड़ा यह सवाल है, आखिरकार क्यों? क्योंकि जहां पर जिसने कहा था उसकी बात ही नहीं सुनी गई। आखिरकार जिस समय टिकट बंटवारा हो रहा था उस समय Yogi Adityanath को क्यों नहीं शामिल किया गया? इस तरह के सवाल सोशल मीडिया पर उठाए जा रहे हैं। आखिरकार योगी जी को उस टिकट बंटवारे में नदारत क्यों रखा गया? क्योंकि योगी जी ने बार-बार कहा कि लल्लू सिंह की जगह किसी और को मौका दिया जाए। आखिरकार Ayodhya के लोग लल्लू सिंह से इतने नाराज क्यों? आखिरकार ये सबसे बड़े सवाल हैं। जहां राम की जन्मभूमि हो और राम का इतना विशाल मंदिर बना हो और वहां के लोग चौरासी परसेंट हिंदू होने के बाद वो सीट हार गए, आखिरकार ऐसी क्या फेलियर रहा भाजपा का, ये सोचने वाली बात है। प्रधानमंत्री Amit Shah, जेपी नड्डा, कितने कितने बड़े दिग्गज उस लोकसभा सीट पर उतरे, परंतु वहां पर हार का सामना देखना पड़ा, हार का मुंह देखना पड़ा। सपा को इतनी जबरदस्त जीत मिली और ये सबसे बड़ी बात है। जहां से राम की बात करने वाले वहां से ही सीट हार गए, आखिरकार क्यों? क्योंकि जिस तरीके से Yogi Adityanath को यहां पर टिकट बंटवारे से लेकर के पूरी कहीं चीजों को नहीं देखा गया, इसलिए कहीं ना कहीं यह खामियाजा उठ, उठाना पड़ा इनको। अगर Yogi Adityanath की इस कहने पर अगर यहां पर जो, जो 40 से 45 सीटों की वो बात कर रहे थे कि यहां पर टिकट हटा दिए जाए, दूसरे प्रत्याशियों को उतार दिया जाए, तो हो सकता है कि जो उत्तर प्रदेश में नुकसान देखने को मिला है वो नुकसान देखने को नहीं मिलता। आखिरकार आज हर पार्टी में बम बम हो रही है, हर पार्टी खुशी के मारे झूम रही है, सरकार चाहे कोई कोई भी बनाए। आखिरकार जिस तरीके से जो देखने को मिल रहा है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कह दिया कि हम तीसरी बार जीते, जनता का बहुत बहुत आशीर्वाद है, आखिरकार वो प्रधानमंत्री वाराणसी से भी पीछे चले, ये आप सोचने वाली बात है। जहां पर काशी कॉरिडोर जैसा एक बड़ा मंदिर को इन्होंने सुलझाया, वहां से प्रधानमंत्री खुद चुनाव लड़ रहे थे, वो पीछे चले, ये सवाल है। आखिरकार Ayodhya से लल्लू सिंह का सबसे बड़ा सवाल यह है कि जहां राम की बात करने वाले लोग थे वहां से लल्लू सिंह हारे, पर मथुरा वाले नहीं हारे। हेमा मालिनी पर पूरा भरोसा दिखाया और तीन लाख के आसपास की जीत दर्ज कराई। आज ये सवाल सबसे बड़ा ये खड़ा होता है कि आखिरकार Ayodhya के लोग नाराज क्यों हुए? नाराज होने का सिर्फ कारण यही है कि आखिरकार प्रत्याशी को बदल दिया जाता तो हो सकता है कि प्रत्याशी मजबूत होता और ये यहां पर जीत दर्ज करा सकते थे, क्योंकि लल्लू सिंह का स्वभाव और जनता के बीच में उनके प्रति नाराजगी वो देखने को मिली। आखिरकार जिस तरीके से वहां Ayodhya का डेवलपमेंट हुआ, Ayodhya की कायाकल्प जो हुई है, उसको लेकर के जनता ने तो कहा कि बहुत अच्छा काम हुआ है, बहुत जबरदस्त काम हुआ है, इससे पहले हमने Ayodhya ऐसी देखी नहीं। जो वास्तव में जब राम वापस घर आए थे उस समय का जो दृश्य था, पूरी Ayodhya सज संवर करके सजी धजी थी, उस तरीके से राम लला के प्राण प्रतिष्ठा होने के बाद Ayodhya सज के संवर के खड़ी हुई थी। परंतु जिस वक्त नतीजे आए उस वक्त तो वहां कुछ और ही देखने को मिला, क्योंकि Ayodhya के लोग नहीं चाहते थे कि हमें ऐसा प्रत्याशी मिले। हो सकता है कि यही कारण रहा होगा जिस तरीके से Amit Shah की जो इन्वॉल्वेशन टिकटों में रही, इस वजह से ये यूपी को खामियाजा भुगतना पड़ा। अगर यहां पर योगी जी को अगर इन्वॉल्व कर लिया होता, जो 40 से 50 सीटों पर अगर योगी जी ने अपनी बात रखी थी, अगर उन बातों को सुन लिया होता, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के अंदर जो नाराजगी लोगों के अंदर देखने को मिली वो वास्तव में कुछ ना कुछ तो कहती है। अगर हम फर्स्ट और सेकंड फेज की बात करें, जो वास्तव में किसान और जाट बेल्ट के नाम से जाना जाता है, किसानों की बात नहीं सुनी गई सेंटर की तरफ से। रोजगार पर जो युवा फौज के अंदर जाते हैं, वहां पर अग्निवीर जैसी योजना लेकर के आ गए, उससे युवा बड़े नाराज रहे, रोजगार को लेकर के बड़े दुखी रहे, इस वजह से लोग दूसरी जगह चले गए। ये भी एक बड़ा कारण हो सकता है। बेरोजगारी, आखिरकार वो जो 80 लाख लोगों को राशन देना ही कोई काम नहीं है, वो आज वो भी वोटर आपसे छिटक गया, वो आखिरकार छिटक करके गया कहाँ? हो सकता है कि यहाँ इन्होंने बड़ी खामियाज, इन्होंने जो रणनीति जो बनाई थी वो इनके लिए ही उल्टी पड़ गई उत्तर प्रदेश के अंदर। बाकी आप मध्य प्रदेश में देखिए, मामा ने आ, सबसे बड़ी जीत दर्ज हासिल की है और मामा ने वहां पर रिकॉर्ड बनाया है। वहां पर पूरी की पूरी सीटें भाजपा के खाते में, उनतीस की उनतीस सीटें वहां पर भाजपा के खाते में। जहां से कहते थे कि उत्तर प्रदेश से दिल्ली का रास्ता जाता है, वहीं कहीं ना कहीं बाधित हुआ, तो इनकी अहंकार और इनकी नीतियों के कारण हुआ। आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।